नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2025 के बारे में। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए कौन सी Best Book आपके लिए रहने वाली है, क्योंकि बहुत सारे मैसेज आते हैं, कमेंट आते हैं कि सर इसके लिए कोई Best Book सजेस्ट कर दीजिए। तो स्पेशली आज का ये वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर होने वाला है। इसके साथ साथ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो कैंडिडेट SSC GD भर्ती 2024 से जुड़े हुए हैं और अगर उनका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछेगा, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, ठीक है। आपको इसके साथ साथ ये भी बताना है कि सर हम इस स्टेट से बिलोंग करते हैं, हमारा पीईटी पीएसटी कट ऑफ से इतना नंबर ज्यादा है तो क्या हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो आप कमेंट कीजिए, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, ठीक है। तो आज का वीडियो स्पेशली आपका Best Book के ऊपर रहने वाला है। इसके साथ साथ मैं आपको वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता देता हूं कि मेरा 2018 की वैकेंसी में SSC GD के अंदर सीआईएसएफ में सिलेक्शन हुआ है और मेरा पेपर के अंदर उस समय 100 में से इक्यानवे था और मैंने कौन सी बुक से तैयारी की थी, अभी वही बुक मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं। किस प्रकार पढ़ना है वो भी सारी बातें मैं आपको हिंदी के अंदर आराम से समझाने वाला हूं। अगर आप मेरी बातें एक एक ध्यान से सुनते हैं और उन बातों के ऊपर आप गौर करते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा और आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं। अब यहां पर मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं कि 2025 वाली भर्ती की एग्जाम डेट भी जारी हो चुकी है। अगर किसी कैंडिडेट को पता नहीं है तो यहां पर आप देख सकते हैं, फरवरी 4 फरवरी को एग्जाम शुरू होगा, 25 फरवरी तक आपका एग्जाम चलेगा। लगभग अगर आप अभी भी देखें तो 80 से 90 दिन का आपके पास समय बाकी है और कोई भी कैंडिडेट अगर 80 से 90 दिन के अंदर अगर तैयारी करना चाहे तो तैयारी कर सकता है, सिलेक्शन हो जाएगा। कम समय नहीं है, बहुत बढ़िया समय है, पर्याप्त समय है। अगर आप तैयारी अभी से करोगे तो आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको Best Book बता देता हूं। तो 2018 के अंदर मैंने भी SSC GD की तैयारी के लिए किरण पब्लिकेशन की Best Book को चुना था, ठीक है। उस समय किरण पब्लिकेशन की ऑल ओवर एक बुक आती थी। अब की क्या बार क्या है, छोटे छोटे पार्ट्स के रूप में यहां पर प्रत्येक सब्जेक्ट की अलग से बुक लॉन्च कर दी गई है ताकि बच्चों को पढ़ने के अंदर और समझने के अंदर और भी ज्यादा आसानी हो जाए। अगर आप ध्यान से देखोगे इन बुक के अंदर आपने देखा होगा ये जो सभी बुक है ये सामान्य ज्ञान, यहां पर अगर आप देखोगे तो सबसे पहली बुक आपके सामान्य ज्ञान की, दूसरी है मैथमेटिक्स, तीसरी है Reasoning और चौथी है आपके हिंदी। प्रत्येक बुक आपकी चैप्टर वाइज रहने वाली है। सबसे पहले यानी एक एक चैप्टर को बारीकी से समझाया गया है, ठीक है। और टाइप वाइज है, पहले इजी, फिर उसके बाद में मॉडरेट और उसके बाद में हार्ड लेवल, ठीक है। इस प्रकार क्वेश्चनों को डिजाइन किया गया है। और 2013 से लेकर 2024 तक के जितने भी आप सभी के एग्जाम हो चुके हैं उन सारे एग्जाम के क्वेश्चनों को इन बुक के अंदर डाला गया है और ताकि आपको पता चल सके कि पिछले सालों में जब अभी जब तक मतलब जितने भी एग्जाम हो चुके हैं उनके अंदर किस प्रकार के सवाल पूछे गए। अगर सवालों का आपको पता चल जाएगा तो आपको आप उसकी तैयारी भी कर लोगे, ठीक है। आपको लेवल का पता भी चल जाएगा तो आप उसी लेवल की तैयारी कर पाओगे, ठीक है। अब यहां पर आप देख सकते हैं, आप सभी को बताएं इसका जो एग्जाम करवाती है वो टीसीएस करवाती है। अब टीसीएस जो सवाल पूछती है वही सवाल इन बुक के अंदर डाले गए हैं। लगभग प्रत्येक बुक के अंदर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विथ सॉल्यूशन के साथ, ठीक है। तो ये चारों सब्जेक्ट की Best Book है।
प्रत्येक बुक आपको लगभग एक सौ पच्चीस रुपए में मिलेगी अगर आप तैयारी करोगे अभी से, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद में अगर आप जैसे इन बुक को पढ़ लेते हैं, इनको तैयारी कर लेते हैं, तो इनकी एक प्रैक्टिस बुक भी आती है पचास सेट की, ठीक है, और इसके अंदर चारों सब्जेक्ट को कवर किया गया है, ठीक है, नवीनतम पैटर्न के ऊपर यह बुक आपकी आधारित है, ठीक है। तो ऑल ओवर बहुत बढ़िया बुक है, तो आप इन बुक से तैयारी कर सकते हैं। अब यहां पर फ्रेंड्स मैं एक चीज बता देता हूं कि अब तैयारी कैसे करना है, ठीक है। तैयारी में सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है, जैसे मैथमेटिक्स है आपके जैसे सामान्य ज्ञान है, तो इसके अंदर जितने भी सामान्य ज्ञान के टॉपिक दिए गए उनको आपको पढ़ लेना है, ठीक है। अब पढ़ना का है, यूट्यूब पर जाना है, यूट्यूब के ऊपर आपको सारा मटेरियल एकदम फ्री के अंदर मिल जाएगा, कहीं से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। एक एक टॉपिक को आपको पढ़ना है, इसके बाद में इनसे टेस्ट लगाना है, ठीक है। इसी प्रकार जैसे मैथमेटिक्स है, इसी प्रकार Reasoning है और इसी प्रकार हिंदी है। प्रत्येक टॉपिक को आपको यूट्यूब के ऊपर सर्च करना है, यूट्यूब पर आपको उस प्रकार के ढेरों ढेर सारे वीडियो मिलेंगे, आपको कोई भी पेड कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है। आप यूट्यूब पर जाइए, जाने के बाद में थ्योरी सेक्शन कंप्लीट कीजिए और यहां से आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मैं गारंटी लेता हूं अगर आप ऐसा कर लेते हैं लगभग नब्बे दिनों के अंदर आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा, आप पेपर के अंदर बढ़िया स्कोर कर पाओगे। इसी प्रकार फिर आपको लास्ट में इनका आपको एक अलग से डेली आपको एक प्रैक्टिस सेट जरूर लगाना है, क्योंकि प्रैक्टिस सेट में उसी प्रकार के सवाल होते हैं जो आपके SSC GD के अंदर पूछे जाते हैं, मतलब उसी प्रकार के सवालों को बनाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में अगर आप मान लीजिए कोई भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आप मॉक टेस्ट लगाते हैं, सबसे पहले आपको लगभग 50% सिलेबस आपको कंप्लीट कर लेना है, उसके बाद में आप मॉक लगा सकते हैं, ठीक है। अब जब भी मॉक लगाते हैं उसका फुल एनालिसिस करना है, ठीक है, देखना है कहां पर क्या गलतियां हो रही है और वो गलतियां क्यों हो रही है, उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करना है, जो वीक पॉइंट है उनको डायरी के अंदर नोट डाउन करना है, ठीक है। अब जो डायरी के अंदर मैं नोट डाउन क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि लास्ट समय रहेगा, आप पूरी बुक का तो रिवीजन कर नहीं पाओगे, तो आपको क्या करना है, उन्हीं वीक पॉइंट को लास्ट समय के अंदर पढ़ना है। जैसे लगभग बीस दिन का आपके पास समय बचता है, तो उस बीस दिन के अंदर उन वीक टॉपिक को, उन वीक पॉइंट को, जितने भी आपके टॉपिक है, जितने भी वीक क्वेश्चन है, उनकी ज्यादा से ज्यादा आप प्रैक्टिस करो और आपका सिलेक्शन देख लेना, कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। क्योंकि आपका जो वीक पॉइंट है आप उसको क्लियर कर लोगे लगभग लास्ट के बीस समय, बीस दिनों के अंदर। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और जब भी आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं, आप सभी को पता है एक घंटे का आपको समय मिलता है, ठीक है, लगभग अस्सी परसेंट पूछे जाते हैं। अब आपको क्या करना है, पेपर को एक बार के अंदर नहीं करना है, उसको लगभग दो या तीन चरणों के अंदर कीजिए। पहले आपको इजी टाइप के सवाल करना है, उसके बाद में मॉडरेट टाइप के, उसके बाद में हार्ड, ठीक है। और लगभग आपका पेपर सत्तर से अस्सी परसेंट तक आपका पेपर इजी रहता है, कुछ परसेंट मॉडरेट और कुछ परसेंट आपका हार्ड रहता है, ठीक है। तो घबराने की जरूरत नहीं है। इसका जो पेपर होता है वो नॉर्मल पेपर आता है, इतना कोई हार्ड नहीं आता है। टेंथ लेवल का कोई अगर पेपर आपका सेट करेगा तो क्या ही सेट करेगा, इतना ज्यादा आपका हार्ड नहीं आता है, ठीक है। हार्ड उसी को लगता है जिस बंदे की तैयारी नहीं होती है, ये चीज आपको ध्यान में रखना चाहिए। आपको क्या करना है, अभी से तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। हम आपकी पूरी पूरी मदद करेंगे। आपको डेली अगर आप हमारे चैनल से जुड़ जाते हैं तो हम आपको ये भी बताएंगे कि कहां से कौन से टॉपिक पढ़ना है, टॉप स्कोरिंग टॉपिक कौन कौन से है। नेक्स्ट वीडियो ये भी आने वाला है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको हमारी एप्लीकेशन से भी जुड़ जाना है, इसका लिंक भी, भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वहां से आप फ्री के अंदर मॉक लगा सकते हैं। जितना भी SSC GD का मटेरियल है, जितने भी नोट्स वगैरह है, पीडीएफ वगैरह है, वहां से आपको फ्री के अंदर मिल जाएंगी। तो इससे क्या आपकी और भी तैयारी बेहतर हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, अभी से आप सबसे पहले आपको ठानना पड़ेगा कि हाँ मैं अभी से अगर तैयारी करूंगा तो ही मेरा सिलेक्शन होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। 2018 के अंदर मैंने ऐसा ही किया था, लगभग मेरे पास दो महीने का समय था। मैंने इस प्रकार की कोई एक प्रैक्टिस बुक थी, उसी से ज्यादा से ज्यादा तैयारी की थी और ज्यादा से ज्यादा अपने से क्वेश्चन निकाला था, तब जाके मेरा सिलेक्शन हुआ था। और हर एक टॉपर का तभी सिलेक्शन होता है, हर एक बच्चा टॉपर तभी बनता है जब वो अपने से बहुत सारे क्वेश्चन लगा चुका होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, घबराना नहीं है, फालतू की बातों में ध्यान नहीं देना। जो बच्चे आपको डिमोटिवेट करते हैं कि तेरा सिलेक्शन नहीं होगा, मैं छह छह महीने से, मैं दो दो साल से, तीन तीन साल से पढ़ रहा हूं, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो तेरा पहली बार के अंदर क्या सिलेक्शन होगा। फ्रेंड्स ये बच्चे आपको डराने के लिए होते हैं। आप सभी को पता है लगभग इस एग्जाम के अंदर 50 लाख से लेकर 60 लाख तक बच्चे एग्जाम देते हैं, ठीक है। लेकिन सिलेक्शन कुछ ही बंदों का आता है, सिलेक्शन उन्हीं बंदों का आता है जो मेहनत करते हैं। मेहनत के ऊपर विश्वास रखे, आपका भी सिलेक्शन होगा, ठीक है। अब मेरा, मैं आपको बता देता हूं, टेंथ के अंदर तो मेरा लगभग अट्ठावन प्रतिशत था। ट्वेल्थ मैंने दो बार की थी, लगभग एक बार तो मेरा तिरपन परसेंट था, एक बार साठ परसेंट था। फिर भी मैंने SSC GD में सिलेक्शन लिया, दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन लिया, सीएचएसएल में सिलेक्शन लिया। यानी मैं खुद मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में पूछेगा, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।